नमस्कार दोस्तों, RO TECHNICAL XPERTS में आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, ये आप सामने RO देख रहे हैं। बेसिकली आज की ये वीडियो हमारी इस RO पे रहने वाली Kent RO है और ये हमारे सर्विस सेंटर पे Repairing के लिए बेसिकली आया है। और इसके साथ ही आप ये देख सकते हैं एक नया RO भी असेंबल किया गया है हमारे द्वारा, जिसमें कि ये सारे फीचर्स, कॉपर candle और ये सारे फीचर्स इसमें दिए गए हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि Kent RO अगर आपके पास इस टाइप का कोई मॉडल है और उसमें कई बार आपने नोटिस किया होगा, कई बार आपने Problem फेस की होगी कि इसमें सायरन की आवाज़ आती है, बीप की आवाज़ आती है, या जिसे हम बोलते हैं कि सर्विस रिक्वायर्ड का इंडिकेशन जो होता है, तो ऐसी कोई समस्या आती है तो उसे आप कैसे Handle कर सकते हैं। जो भी हमारे नए सर्विस इंजीनियर भाई हैं, टेक्नीशियन भाई हैं जो RO का काम सीख रहे हैं, या अगर आप एक RO यूज़ करते हैं अपने घर का और अगर आपको भी ऐसी कोई Problem आती है तो आप इस Problem को कैसे Handle कर सकते हैं। देखिए ये इस टाइप से इसके फ़िल्टर बेसिकली हमारे जो लड़के ये लेके आए हैं टेक्नीशियन, फिल्टर्स वगैरह सारे वहीं निकाल के रख के आ गया और उसमें थोड़ा कुछ ज़्यादा काम था तो इसलिए इसे सर्विस सेंटर पे लेके आए हैं, जबकि फिल्टर्स के सभी साइड पे निकाल के रख दिए गए हैं। तो अगर कभी भी ऐसी कोई समस्या आती है तो सेल्फ से पहले आपको उसका कवर खोल लेना है, जैसे हमने आपको दिखाया, और उसके बाद कुछ नहीं करना है। सबसे पहले तो आपको एक बार यूवी ज़रूर चेक कर लेनी है कि यूवी इसकी सही से काम कर रही है या नहीं कर रही, और यूवी इसकी कैसे चेक की जाती है उस पर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। लेकिन आज की वीडियो में मैं ये बताने वाला हूँ कि अगर जो सायरन की आवाज़ आती है, बीप की आवाज़ आती है RO चलते हुए, तो उसकी रीसेटिंग कैसे की जाती है। तो रीसेटिंग के लिए आप कुछ इस टाइप का पोर्शन दिखेगा Kent RO के अंदर, हमें कुछ नहीं करना। अभी आपको दिखाते हैं किस टाइप से। ये देखिए, ये हमारी जो फ्लोट रहता है, फ्लोट की वायर वायर को हमें डायरेक्ट कर लेना है और इसमें ऑलरेडी एलपी की वायर भी डायरेक्ट है। तो सामने आप ये सी ग्रीन कलर की आप जो एक चोक देख रहे हैं इस यूवी बैरल के बैक साइड में, इस यूवी बैरल के एक बैक साइड में ये जो आप चोक देख रहे हैं जिसमें कि कुछ कनेक्टर्स वगैरह लगे हुए हैं, वायर वगैरह के जो यूवी में आ रहे हैं। तो इसके लेफ्ट साइड में आपको देखिए यूवी अब काम कर रही है, तो हमारे द्वारा भी ऐसे ही रीसेटिंग की गई है, तो आप भी इसी टाइप से कीजिएगा। मैं बताता हूँ कहाँ आपको रीसेटिंग के लिए बटन मिलेगा। तो एक बार आपको दिखाते हैं, सारी इसका मोटर हो गया, बूस्टर पंप, सामने यूवी हो गई है हमारी, ये एसएमपीएस हो गया और ये एफआर वगैरह, इसकी दोबारा से सारी पाइपिंग वगैरह की जाएगी। रीसेटिंग के लिए अब हमें करना है, थोड़ा आप इंतज़ार कीजिए, आपको बताते हैं भैया इतनी जल्दी क्या है। अगर आपको वीडियो पसंद आए और ऐसी वीडियो देख के आप भी अपने, ये देखिए, ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं, हमारी जो यूवी ब्लास्ट जो रहता है या जो कंप्यूटर कंट्रोल जो हमारी ये चिप रहती है, इसमें लेफ्ट साइड में मैंने आपको जो एक होल दिखाया है, इसमें हमें क्या है कि रीसेटिंग का बटन होता है जिसे प्रेस करके हमें रखना होता है।
और कुछ देर बाद हमारी यूवी आप नोटिस करेंगे कि यूवी जो पहले नहीं जल रही थी और बीप की साउंड की आवाज़ आ रही थी, तो कुछ देर प्रेस करके रखेंगे तो साउंड के साथ ही हमारी रीसेटिंग इसी बटन के थ्रू हो जाएगी। बस कुछ कुछ देर के लिए इसे हमें किसी पिन या किसी आ, ऐसी चीज़ से प्रेस करके रखना है जो इस होल में चली जाए, तो उससे आपके RO की रीसेटिंग हो जाएगी।